यह हमारी कुर्पी की कटिंग हो रही है। इस फ्रंट बैक टेक की साथ निकालना है। आपको यह हम दिखा ले कि यह हमारा सैलवेज है। इसते हैं आप अपना खड़ा कपडा पैशानले है। पहले मैंने एक फोल्ड किया। उसके बाद फिर यह दूसरा फोल्ड हुआ। अब हमने इसते मेजर्मेंट लेकर पुरा मार्क किया। प्रंट बैक एक साथ निकलेगा। उसके बाद फ्रंट कपडे में थोड़ा समय नेक पर डिजाइन देना है कि यह और आर्म होल पी जो कटिंग होती है वो अलग करना पड़ेगा। बाकि आपको अभी यह शोल्डर डाउन हुआ है 2.5 cm पर अब आपको हम दिखा रहे हैं क कैसे इस कटिंग को कि यह हमने 3 इंच पर इसकी चौड़ाई ली है गले के 4 इंच लंबाई ली है क्योंकि आपको बोटनेक चाहिए था तो ड़र डाउन करके 3.5 इंच पर कंदर रख रहे हैं फिर बाजू की लेंद्ध 7.4 माकिया आप मल्की यह सेब देकर 14 इंच पर हमने चौप का मार्जिन रख रहा है यह हमने 41 इंच पर लंबाई दे है कि यहां तक मेरी लंबाई चाहिए यह डेरी कढ़ा लिया फोल्डिंग और रहा है कर दो कि यह कर दोग़ा है